Hello everyone, this is Komal. Welcome to our YouTube channel Learning Empire, where you will get everything in the easiest way that you can't even imagine. So friends, मैंने अपनी लास्ट स्लाइड जब ख़त्म की थी वीडियो मैंने I was discussing about the Delhi Sultanate topic. Okay, Delhi Sultanate topic का मैंने लास्ट जो पॉइंट डिस्कस किया था वो था अबाउट TUGLAK DYNASTY। मैं एक बार आपको रिविजन करा देती हूँ ताकि आपको एक बार में ही अच्छे से याद आ जाए। मैंने बताया था TUGLAK DYNASTY जिसका पीरियड था 1320 to 1440। Then I discussed about the Ghiyasuddin Tughlaq जो कि फाउंडर था TUGLAK DYNASTY का, और इसकी कैसे मृत्यु हुई थी, बहुत इंटरेस्टिंग वे में हुई थी कि Ghiyasuddin died in celebrating Bengal victory because of the curse of Nizamuddin. Okay, फिर मोहम्मद बिन तुगलक का रेन आया। He was also called as mad king, prince of moneyers, mixes of opposites, confused kings, है ना, क्योंकि इसने कई ऐसे एक्सपेरिमेंट्स किए थे इन his rule कि जो समझ ही नहीं आ रहे थे, बहुत कंफ्यूजिंग थे कि आखिर उसने ऐसा स्टेप क्यों लिया। ठीक है, नेक्स्ट मेजर रिवोल्यूशंस जो उसके राज में हुए थे वो सब हमने डिस्कस किए थे। Then reasons behind the revolutions, और जिसमें कि हमने देखा था कि विजयनगर एम्पायर इंडिपेंडेंट हो गया था और उसे हरिहरा वन और बुक्का वन ने अपने अंडर ले लिया था, है ना। फिर डिक्लाइन ऑफ delhi_sultanate शुरू हो गया था और उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई थी सिंध में। ठीक है, फिर उसके बाद फिरोज शाह तुगलक आए जो कि अपॉइंट किए गए थे एज किंग एट सिंध, जो कि ब्रदर ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक थे। ठीक है, उन्होंने जो है पर्शियन नेम की बुक्स को ट्रांसलेट किया था, दलाल ए फिरोज शाही। फिर हमने लास्ट किंग के बारे में डिस्कस किया था, who was Nasiruddin Tughlaq. ठीक है, और उन्होंने जो था अपना सिर्फ, क्योंकि अब जो था कि डायनेस्टी ख़त्म होने को आ रही थी, तो उन्होंने जो अपना राज था सिर्फ दिल्ली से पालम तक का ही स्थापित किया। आज हम डिस्कस करेंगे about Sayed dynasty, Lodhi dynasty, और फिर हमारे delhi_sultanate Lodhi Lodhi dynasty के बाद ख़त्म हो जाएगी, फिर हमारे पास आ जाएगा MUGHAL EMPIRE। दिल्ली मैं इसीलिए इन तीनों टॉपिक्स को एक साथ डिस्कस करना चाहती हूँ क्योंकि इन टॉपिक्स में इतना कुछ नहीं है कि मैं एक एक पॉइंट के लिए अलग-अलग स्लाइड बनाऊँ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, लेकिन इतना ज़्यादा टॉपिक आपको नहीं कवर करना पड़ेगा इसके अंदर, सिर्फ उतना ही पढ़ें जितना मैं आपको स्लाइड में समझाऊंगी। Sayed DYNASTY बहुत कम दिन चली, Lodhi dynasty बहुत ज़्यादा दिन भी चली, लेकिन नॉट that much effective. और Mughal empire मैं इसलिए इसके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ क्योंकि Lodhi dynasty के जस्ट आफ्टर it came और इसमें कुछ फिर इनसे कनेक्शन होता है, तो फिर एक साथ अगर इसको बता दूँ तो आपको जल्दी समझ आ जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का हमारा topic. First comes Sayyid dynasty. उनके फाउंडर थे खिजर खान और इनकी डायनेस्टी जो थी 1456 तक ही चली। ठीक है, बहुत छोटा सा ही रूल था। खिज्र खान ने फाउंड किया था और डायनेस्टी सिर्फ 1456 तक हुई। Then came Lodhi dynasty. Lodhi dynasty का पीरियड था 1456 टू 1526, थोड़ा लंबा भी कह सकते हैं, लेकिन नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट कि मुझे सारा टॉपिक डिस्कस करना पड़े। तो इनके फाउंडर थे बहलोल लोदी। ठीक है, बहलोल लोदी इनके फाउंडर थे और इन्हें सिकंदर लोदी भी कहा जाता है। आपने, मुझे समझ आ रहा होगा कि आपने ज़रूर बहलोल लोदी तो नहीं, लेकिन सिकंदर लोदी ज़रूर पढ़ा होगा। तो सिकंदर लोदी ही बहलोल लोदी है जिन्होंने Lodhi dynasty की शुरुआत की थी। इन्होंने पोएम्स लिखी थी by the name of Gulmukhi. Gulmukhi नाम के नाम से वो अपने पोएट के रूप में उभर कर आए। ठीक है, उन्होंने अपना असली नेम तो नहीं डाला, लेकिन गुलमुखी नाम से उन्होंने बहुत सारी पोएम्स लिखी। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, लोदी के दो बेटे थे, इब्राहिम और मोहम्मद। जब लोदी की मृत्यु हुई तो Ibrahim Lodi became the next ruler और इब्राहिम लोदी ने रूल किया था दिल्ली में। ठीक है, और उन्हीं दिनों फिर जब इब्राहिम लोदी का ख़त्म हो गया राज, फिर राणा सांगा आए। राणा सांगा के बाद दौलत खान लोदी आए जो कि गवर्नर ऑफ पंजाब थे। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए इन सब के बारे में डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड्स में डिस्कस नहीं किया गया है। अब देखो, हमारा एंड ऑफ मुगल संत, दिल्ली सल्तनत हो चुका है। अब दिल्ली सल्तनत के हमने कितने पॉइंट्स डिस्कस किए? Let me count. Slave dynasty, Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty and last Lodhi dynasty. ठीक है, आशा करती हूँ कि आपने सभी स्लाइड्स अच्छे से देखी होंगी। अगर नहीं देखी है then please go to our slides one by one, आपको सारी स्लाइड्स समझ में आ जाएंगी और सारी डायनेस्टीज उसमें अच्छे से डिस्कस्ड हैं। ओके, अब हम डिस्कस करेंगे अबाउट Mughal Empire, क्योंकि Lodhi dynasty के जस्ट बाद आई थी और बहुत इंपॉर्टेंट किंग्स आए थे इसके अंदर और बहुत इंटरेस्टिंग भी है, आपको पढ़ने में मज़ा आएगा। ठीक है, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ, पुटअप करती हूँ एक क्वेश्चन। ऐसा कौन सा किंग था जिसने ऑल इंडिया, मतलब सिर्फ दिल्ली सल्तनत का पूछ रही हूँ, ऑल इंडिया पर अपना कब्जा किया था दिल्ली सल्तनत के अंदर, ऐसा कौन सा किंग आया था? ठीक है, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे आप सब। Mughal Empire शुरू हुआ था 1526 से, जब एंड हो गया था हमारे Lodhi dynasty का। और अब आपको ये भी पता चलेगा अचानक से Mughal Empire कैसे आ गया। अभी तो सिर्फ SLAVE DYNASTY वगैरह ये सब चल रही थी दिल्ली सल्तनत, अब अलग से एम्पायर कैसे स्थापित हो गया ये भी आपको पता चलेगा। ठीक है, कि Mughal Empire Delhi dynasty के अंदर क्यों नहीं है, दिल्ली सल्तनत के अंदर क्यों नहीं है, ये भी आपको समझ आएगा। तो पहले हम देखते हैं Babur के बारे में। ठीक है, Babur जो थे उन्होंने ही उन्होंने Mughal EMPIRE की स्थापना की थी भारत में, लेकिन इससे पहले वो एक फरगना नाम के जगह पर 11 साल की उम्र में ही राजा घोषित हो चुके थे। ठीक है, कितनी छोटी उम्र होती है, इतनी छोटी उम्र में तो हम लोगों को इतना कुछ पता भी नहीं होता है, आजकल के बच्चों को भी इतना कुछ नहीं पता होता है, वो अपने खुद के डिसीजंस नहीं ले सकते कि उन्हें क्या खाना है क्या पीना है, तो वो राज करने लायक हो गया था at the 11 years of age. Very spectacular image if you can imagine, है ना। Before the first battle of Panipat उन्होंने इंडिया पे कम से कम 4 बार अटैक कर चुके थे। ठीक है, दौलत खान और राणा सांगा ने ही उन्हें इनवाइट किया था कि वो इंडिया में आएं और इब्राहिम लोदी को हराएं ताकि हम राज करें फिर, समझ रहे हो, इसीलिए बाबर इंडिया में आए। ओके, अब समझ में आ गया क्यों दिल्ली सल्तनत के ख़त्म होते Mughal EMPIRE शुरू हो गया। दिल्ली सल्तनत के अंदर ही क्यों नहीं Mughal EMPIRE आया, क्योंकि यह किंग जो था दिल्ली सल्तनत का किंग नहीं था, ये बाहर से आया था। ठीक है, और ये दौलत खान और राणा सांगा द्वारा बुलाया गया था कि वो इब्राहिम लोदी को हराएं ताकि फिर हम अपनी डायनेस्टी चलाएं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अभी आपको पता चलेगा आगे क्या हुआ। बाबर को चाहगति टर्क कहा जाता है क्योंकि वो टर्क से आए थे, Turkmenistan से आए थे। ठीक है, ही रोट हिज ऑटोबायोग्राफी। देखो दो वर्ड्स होते हैं, एक तो होता है बायोग्राफी, एक होता है ऑटोबायोग्राफी। बायोग्राफी का मतलब है हमारे बारे में कोई और लिख रहा है। ठीक है, ओके, मैंने अपनी डिटेल जैसे कि अपनी फ्रेंड को दे दी, अब वो मेरे बारे में लिखेगी तो वो सिर्फ मेरी बायोग्राफी है। लेकिन autobiography means I am writing myself, I am writing about myself from my point of view to, मतलब in my hand writing only, मतलब मैं अपनी ही हैंड राइटिंग में खुद ही अपनी बुक अपने बारे में लिख रही हूँ, तो वो ऑटोबायोग्राफी हो जाती है। ठीक है, आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। तो उन्होंने अपनी बायोग्राफी टर्किश लैंग्वेज में लिखी क्योंकि वो टर्क से थे तो टर्किश लैंग्वेज में लिखी, और उस बुक का नाम था तुज़्के बाबरी। ओके, और जब इस बुक को अब्दुल रहीम खान ने ट्रांसलेट कर दिया, ठीक है, तो इसका नाम दिया गया बाबरनामा। ठीक है, ये बाबरनामा तो है, अबाउट बाबर भी है, लेकिन ऑटोबायोग्राफी है तुज़्के बाबरी, दोनों सेम है। ठीक है, ऐसे भी आ जाता है डिफरेंट डिफरेंट है क्या, नहीं, बोथ आर सेम, लेकिन अलग अलग लैंग्वेजेस में। ठीक है, उन्होंने अपनी कैपिटल लाहौर में बनाई। वो गार्डन बनाने के बहुत ज़्यादा शौकीन थे और वो कंटेम्प्रेरी ऑफ गुरु नानक देव थे, गुरु नानक जी के अनुयायी थे।
अनेबल थे वो कि अपना Mughal EMPIRE जो है इंडिया के हर पार्ट में, कई पार्ट्स में स्थापित कर सके, ठीक है। तो इतना नहीं कर पाए वो और उनकी मृत्यु 1530 में हो गई at the age of 48 years. देखो don't be confused, 11 years of age में वो Turkmenistan में राजा बने थे, लेकिन जब इंडिया में आए थे तब उनकी उम्र अबाउट 44 ईयर्स थी, ठीक है, क्योंकि 4 साल ही वो Mughal EMPIRE चला पाए थे अपने अंडर, ठीक है। आपको ध्यान है मैंने बताया था कि राणा सांगा ने उन्हें इनवाइट किया था, ठीक है, किस लिए कि इब्राहिम लोदी को हरा दें। तो जब Babur ने जो है इब्राहिम लोदी को हरा दिया तो उन्होंने वो राजपाट जो है राणा सांगा और उसको नहीं दिया, दौलत खान को, खुद एक Mughal EMPIRE बना दिया था, ठीक है। और Babur ने इंट्रोड्यूस किया था gun power in this battle. First battle of Panipat में ही इब्राहिम लोदी को हराया गया था। क्वेश्चन आ सकता है किस किस के बीच में हुआ, कौन हारा, ठीक है। तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1526 में और between Babur and Ibrahim Lodi, in which Babur defeated Ibrahim Lodi. और यही एक ऐसा पहला बैटल था जिसमें Babur ने गन पावर को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। इससे पहले हथियार यूज़ होते थे लेकिन गन कभी नहीं इंट्रोड्यूस हुई थी। तो फिर गन सबसे पहले Babur लाए थे इंडिया में और उनका मास्टर गनर था, उसका नाम था रूमी खान। Babur इंडिया में रहे और उन्होंने अपनी कैपिटल लाहौर में स्थापित की। और ये बैटल जो है इतना क्लियरली जो है Mughal EMPIRE को स्थापित नहीं कर सका इंडिया में, क्योंकि और भी दो पावर्स जो थी इंडिया में आकर अपना कब्जा करना चाहती थी, वे थी अफगान और राजपूत, ठीक है। अब जैसे आपको पता है कि Babur ने खुद का ही Mughal EMPIRE स्थापित कर दिया, राणा सांगा वगैरह को ऑप्शन ही नहीं दिया कि तुम अपनी Delhi dynasty को कंटिन्यू कर सको। तो अब क्या हुआ, बैटल ऑफ खानवा हुआ between Rana Sanga and Babur, okay, 1527 next year ही हो गया, ठीक है, क्योंकि राणा सांगा ने देखा इसने तो अपना ही एम्पायर चला लिया, तो उसने भी उस पर आक्रमण कर दिया, ठीक है, जिसमें Babur ने राणा सांगा को हरा दिया। और in this battle gave the slogan of jihad. इसी बैटल में फर्स्ट टाइम जो वर्ड आया वो था जिहाद, ठीक है, which is still popular, okay, आपने हमेशा सुना होगा ये वर्ड। खानवा इंश्योर करता था, खानवा जब युद्ध हुआ तभी Mughal EMPIRE का एग्जिस्टेंस थोड़े लॉन्ग टाइम तक चला। इब्राहिम का दूसरा बेटा भी था, वो सोचा चलो राणा सांगा भी मर गए, दौलत खान भी मर गए, मैं राज कर लूँ, लेकिन नहीं, उनको भी एलिमिनेट कर दिया था बैटल के अंदर, ठीक है। अब 1529 में भी एक और बैटल हुआ, बैटल ऑफ गोगरा। इसमें जो अफगान पावर आने वाली थी इंडिया में, उन्हें जो है Babur ने हरा दिया।
समझ गए अब आप? ओके, अब हमारा Babur का पीरियड खत्म हो गया है। Okay, next comes to Humayun, Babur का बेटा हुमायूं का, ठीक, हुमायूं। तो हुमायूं का रेन थोड़ा लंबा चला, 1530 से लेकर 1556 तक, ठीक है। इन्हें जो है बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट किंग कहा जाता है। अब आप सोचेंगे इनके बारे में तो इतना सुना है, इन्होंने ये बनवाया, इन्होंने ये कंस्ट्रक्ट करवाया, तो ये अनफॉर्चुनेट कैसे हो गए? बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट किंग थे, दुर्भाग्यशाली किंग कहे जाते हैं ये, जबकि हुमायूं का लिटरल मीनिंग ही मोर फॉर्च्यून है। This is totally hilarious. जिसके नाम का मीनिंग लकी है, he is unlucky in actual. Okay, 1530 से ऐसा क्यों हुआ अब ये बताया जाएगा। देखो 1530 में वो इंडिया आए, राज करने वाले थे, लेकिन 1530 से 1555 तक तो वो पर्शिया में रहे, एग्जाइल कर दिया था, निकाल दिया था, जैसे एग्जाइल कि तुम नहीं आओगे इंडिया में, पर्शिया में रहे। फिर 1539 में उन्होंने इसी बीच में 1539 में बैटल ऑफ चौसा किया, ठीक है, जिसमें उन्होंने शेर शाह सूरी और हुमायूं को हरा, हुमायूं के बीच में हुआ, और जिसमें शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया, ठीक है। फिर अगले ही साल उन्होंने फिर से कोशिश की कि अब शायद मेरा राज स्थापित करने लायक मैं हूँ, तो उन्होंने फिर से बैटल ऑफ कन्नौज लड़ा। इस बार ये भी बिटवीन शाह, शेर शाह एंड हुमायूं के बीच था, और इसमें भी शेर शाह ने फाइनली डिफीट कर दिया हुमायूं को, ठीक है। अब जुलाई, इसीलिए वो जुलाई 55 तक आक्रमण करने लायक थे ही नहीं, उन्होंने सोचा मैं यहीं रह जाता हूँ अब, ठीक है। अब 1555 में इन्हें मिल गया शाह तमशपा, ठीक है, जो पर्शिया से ही लाए थे वो, कि ये मेरी जगह लड़ेगा, और उसने लड़के दिल्ली को जो है जिता दिया और दे दिया हुमायूं को। अब उनका राज करने का टाइम तो आ गया। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट, 1556 के जनवरी में उन्हें क्या हुआ, लाइब्रेरी थी उनकी शेर आदिल, उस जो कि ओल्ड फोर्ट में है दिल्ली के ही, you must have have visited, तो उसमें से गिर गए वो और उनका मृत्यु हो गई। मतलब आप समझ सकते हैं जुलाई 1555 में तो कैसे कैसे उनको दिल्ली मिली, और जब राज करने का टाइम आया तो छः महीने के अंदर ही उनकी लाइब्रेरी से गिरकर मृत्यु हो गई। तो समझ सकते हैं ना, मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है ये, थोड़ा सा स्लाइड अगर देखी जाए तो, हुमायूं के बारे में पढ़ा जाए तो। इससे पहले हमने क्या इंटरेस्टिंग पढ़ा था, मोहम्मद बिन तुगलक, है ना, अब ये हुमायूं का आ गया। अब इनके बारे में एक बुक है हुमायूं नामा, जो कि गुलबदन बेगम ने लिखी थी, जो किसकी बहन थी, हुमायूं की। देखो मैं एक और बात फिर से बताना चाहूँगी, आपने अभी एक बुक पढ़ी थी बाबरनामा, जो कि एक ऑटोबायोग्राफी थी, खुद Babur ने लिखी थी, है ना, सिर्फ ट्रांसलेट ही तो अब्दुल रहीम ने की थी, लेकिन लिखी वो Babur ने थी अपने बारे में। लेकिन हुमायूं नामा हुमायूं ने नहीं लिखी थी। देखो ये क्वेश्चन एग्जाम्स में बहुत बार आया है, और मेरे को अभी तक भी याद है कि एक बार केबीसी में भी आया था, कौन बनेगा करोड़पति में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
कि हुमायूं नामा किसने लिखी थी? खुद हुमायूं ने नहीं लिखी थी, हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने लिखी थी। याद रहेगा आप सबको, ठीक है। अब हम एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ लेते हैं जिनका नाम है अमीर खुसरो। ये जो है मैं इनको एंड में इसलिए लाई हूँ क्योंकि अब MUGHAL EMPIRE भी जो है ख़त्म हो गया है, अब कुछ नहीं बचा है। तो अमीर खुसरो एक ऐसा पॉइंट है जो कि आपको ज़रूर डिस्कस करना चाहिए, इसीलिए मैं सेपरेटली लाई हूँ इन्हें लास्ट स्लाइड में। अमीर खुसरो जो थे एक पोएट भी थे, सिंगर भी थे और एक म्यूजिशियन भी थे और एक एडमिनिस्ट्रेटर भी थे अच्छे, ठीक है। उन्होंने उन्होंने ही स्टार्ट किया था मिक्सिंग अरेबिक एंड हिंदी, ठीक है। हिंदी को अरब लैंग्वेज में मिलाना, मिलाकर उन्होंने पोएम वगैरह बनानी शुरू कर दी थी। इन्होंने जो है अपनी सर्विस लगातार छः सल्तनत के किंग्स को दी थी, ठीक है। और सबसे ज़्यादा टाइम अगर इन्होंने निभाया किसी की सर्विस के लिए वो थे अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है, ओके। और इन्हें ही पैरट ऑफ इंडिया कहा जाता है। मुझे एक क्वेश्चन में लिखिए कि पैरट ऑफ इंडिया अमीर खुसरो है, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी एक है टाइटल जिसको दिया हुआ है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए वो किसे दिया हुआ है, ठीक है। बुक लिखी थी इन्होंने तहरीक तारीख आलिया, जो कि स्टोरी ऑफ पद्मनी मेंशन करती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरी सभी स्लाइड ख़त्म हो जाती हैं अबाउट delhi_sultanate, अबाउट MUGHAL EMPIRE। अब मैं नेक्स्ट history के न्यू टॉपिक्स के साथ आऊँगी। मैंने आपको एंशिएंट पढ़ा दिया है, बुद्धा, जैना सब कुछ पढ़ा दिया गया है, मिडल पढ़ा दिया है और अब मैंने delhi_sultanate और MUGHAL EMPIRE भी पढ़ा दिया है। देखो एनसीईआरटी में बहुत कुछ होता है, ईयर्स वगैरह ये सब जो है आपको याद करने की इतनी ज़रूरत नहीं है अभी, क्योंकि अभी आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करने जा रहे हैं, ठीक है। तो आप इन्हीं स्लाइड्स को अच्छे से पढ़ लेंगे, आपके मोस्टली एग्जाम्स जो है सिर्फ इसी स्लाइड से आएंगे, इसके अलावा और कहीं से नहीं आएंगे, ओके। तो ध्यान दीजिए, पढ़ते रहिए and please appreciate our slides by liking our videos, sharing our videos and tell your friends to subscribe our channel as much as you can. Thank you so much.